हेलो फ्रेंड्स, मैं pk singhal geography online classes में आपका एक बार पुनः स्वागत करता हूं। आज उपस्थित हूं एक नए वीडियो के साथ। देखिए, हमारा जो टॉपिक चल रहा है वो Rajasthan के फिजिकल डिविजन्स हैं और Rajasthan के जो है दो भौतिक प्रदेश पर हमने चर्चा कर ली है। देखिए, जो है Rajasthan को मैंने बताया था आपको चार भौतिक भागों में बांटा जाता है, है ना। ये उत्तरी पश्चिमी रेतीला मैदान या उत्तरी पश्चिमी मरुस्थलीय मैदान इसको कहते हैं। ये दूसरा अरावली पर्वत जो बीच में है, बिल्कुल कर्णवत अक्ष पर फैला हुआ है यहाँ पर। तीसरा देखिए, ये जो है ग्रीन डॉट्स वाला, ये है पूर्वी मैदान। देखिए ये क्या है, अरावली पर्वत के पूर्व में है, है ना, और ये मैदानी भाग है, इसलिए इसको पूर्वी मैदान कहा जाता है। और ये जो है चौथा हाड़ौती का पठार है। तो हम देखिए इन दोनों विषय पर चर्चा कर चुके हैं। आज हमारा जो तीसरा भौतिक प्रदेश है वो है पूर्वी मैदान। देखिए विद्यार्थियों, यदि मैं भारत के मैप पर आपको समझाऊं तो देखिए आपको पता पड़ेगा कि जो पूर्वी मैदान है ये भारत का जो गंगा यमुना का मैदान है उसी का भाग है एक्चुअली में। कई बार ये भारत के संदर्भ में भी पूछ लेते हैं कि भारत में किस भौतिक प्रदेश से संबंधित है। तो एक इसमें नक्शे पे मैं आपको समझा देता हूँ, फिर आपको समझ में आ जाएगा। तो देखिए ये जो है आपको पता है कि ये गंगा नदी है हमारे, और ये गंगा नदी आप देख रहे हैं कहाँ है ना जाती है, ये इधर ये देख ले बांग्लादेश में होकर, और ये अरब सागर इसमें सॉरी बंगाली खाड़ी में चली जाती है। तो गंगा नदी जो है उत्तर भारत की सबसे बड़ी नदी है और इसी की सहायक नदी है यमुना नदी, जो यहाँ पर आपको पता है इलाहाबाद में आकर गंगा से मिल जाती है। तो ये हो गई यमुना और ये हो गई गंगा नदी। तो गंगा और यमुना नदी के कारण ये जो मैदानी भाग है सारा गंगा यमुना का मैदान कहलाता है, है ना। आपको पता है ये सारा क्षेत्र गंगा यमुना का मैदान कहलाता है। तो देखिए Rajasthan से चंबल नदी जाके भी यमुना में मिल जाती है। तो यह है चंबल नदी।
तो देखिए ये जो चंबल नदी के किनारे भी ये जो मैदान है, जिसकी चर्चा हमने कही पूर्व में है, तो ये जो है, क्योंकि देखिए यहाँ पर ये अरावली पर्वत है लगभग यहाँ पर, है ना, ये अरावली पर्वत है, आपको पता है, है ना, दिल्ली तक इधर यमुना के किनारे है दिल्ली, और दिल्ली तक ये फैला हुआ। तो देखिए ये अरावली पर्वत हो गया आपका। तो अरावली पर्वत के पूर्व में जो आप देख रहे हैं ये पूरा गंगा के मैदान का ही विस्तार है। तो राजस्थान में जो पूर्वी मैदान है जो अरावली के पूर्व में है, ये क्या है, गंगा यमुना के मैदान का ही भाग है, है ना। तो ये ध्यान रखना है कि राजस्थान का पूर्वी मैदान का संबंध किससे है, गंगा यमुना के मैदान से। हमें कह सकते हैं कि गंगा यमुना के मैदान का ही विस्तार है, इसको हम ऐसा कह सकते हैं पूर्वी मैदान गंगा यमुना के मैदान का ही विस्तार है, है ना। या दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं गंगा यमुना के मैदान का पश्चिमी भाग है, क्योंकि ये आप देख रहे हैं पश्चिम में है, ये पूरा गंगा का मैदान है, इसका ये वेस्टर्न पार्ट हो गया, ईस्टर्न पार्ट हो गया। तो हम ये कह सकते हैं गंगा यमुना का विस्तार है, या हम कह सकते हैं इसका पश्चिमी भाग है। तो ये ध्यान रखना है कि जो गंगा का मैदान है वो, सॉरी, जो राजस्थान में पूरी मैदान है वो गंगा यमुना के मैदान का ही विस्तार माना जाता है। देखिए इसकी जो उत्पत्ति हुई है वो टेथिस सागर से हुई है। देखिए पश्चिमी जो उत्तर पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश था, है ना, इसकी भी उत्पत्ति मैंने बताया था कि टेथिस सागर से हुई है, है ना। और ये इसकी उत्पत्ति भी टेथिस सागर से हुई है। क्या था विद्यार्थियों, ये जो यहाँ पर आप देख रहे हैं दक्कन का पठार है यहाँ पर, है ना, जो दक्कन का पठार है ये गोंडवाना लैंड का भाग है। जब महाद्वीपों का विस्थापन हुआ था तो उस समय जो है ये जो दक्कन का पठार था ये गोंडवाना लैंड का भाग था, मैंने बताया था आपको पिछले वीडियो मेरा देखना, उसमें मैंने बता रखा है। और इसके ऊपर ये सारा टेथिस सागर था। तो देखिए यहाँ पर ऊपर ये हिमालय की रचना हुई है ना। हिमालय जो है ये पूरा हिमालय जो प्रदेश है, है ना, ये नेपाल के यहाँ से इधर सारी श्रेणियाँ हिमालय। तो हिमालय पर्वत जो है इसकी उत्पत्ति भी टेथिस सागर से बताई थी मैंने आपको। तो कुल मिलाकर क्या है विद्यार्थियों कि ये पूरा टेथिस सागर था और ये जो है गोंडवाना लैंड का भाग था, और गोंडवाना लैंड का भाग जो है इधर की तरफ आया था, तो उसके कारण ये जो टेथिस सागर का जो ऊपरी हिस्सा था इसमें से जो है जो अवसाद से वो ऊपर निकल आए और उससे फिर ये हिमालय की उत्पत्ति हुई। तो हिमालय की उत्पत्ति भी टेथिस सागर से हुई। तो इसका जो बचा हुआ भाग था, टेथिस सागर का बचा हुआ भाग हिमालय और दक्कन के पठार के बीच में था। तो जो नदियां हैं एक लंबे समय तक आती थी, दक्कन के पठार से भी आती थी और हिमालय से भी आती थी। तो धीरे धीरे ये जो टेथिस सागर का भाग था ये हिमालय से आने वाली नदियों और दक्कन के पठार से आने वाली नदियों के कारण जो अवसाद बहाकर ये नदियां लाती थी उससे पट गया। तो एक लंबे समय तक जो है एक प्लीस्टोसीन युग में, ये बहुत ही आधुनिक युग है, प्लीस्टोसीन युग में टेथिस सागर के अवशेषों पर नदियों द्वारा लाकर बिछाई गई अवसादों से, अवसाद किसको कहते हैं? मिट्टी को, से गंगा यमुना के मैदान की रचना हुई। तो प्लीस्टोसीन युग में क्या हुआ? ये प्लीस्टोसीन आपसे पूछे गंगा का मैदान कब बना? प्लीस्टोसीन युग में। तो जो टेथिस सागर था, जो बचा हुआ था, जो हिमालय के बनने के बाद जो बच गया था, उसमें दोनों तरफ से नदियां यहाँ से भी आ रही थी, दक्कन के पठार से, इसको प्रायद्वीपीय क्षेत्र बोलते हैं, भारत का प्रायद्वीपीय क्षेत्र, और हिमालय से भी आ रही थी। तो नदियों के द्वारा जो अवसाद यहाँ पर इकट्ठे किए गए उससे गंगा यमुना के मैदान की रचना हुई।
तो इस प्रकार गंगा यमुना का जो मैदान है उसकी रचना टेथिस सागर पर, और यही हिस्सा यहाँ पर भी है। तो जो पूर्वी मैदान है, है ना, ये जिसकी हम चर्चा कर रहे हैं, ये टेथिस सागर के अवशेषों पर बना है। और ये जो है, जो इसकी रचना जो है प्लिस्टोसीन युग में हुई है, जो आधुनिक जो क्वार्टनरी पीरियड है, इसको बोलते हैं चतुर्थक, चतुर्थक कल्प। जो एकदम आधुनिक युग है उसको चतुर्थक कल्प, क्वाटरनरी पीरियड कहते हैं। तो क्वाटरनरी पीरियड में, चतुर्थक कल्प में गंगा यमुना के मैदान की रचना प्लिस्टोसीन युग में हुई है। तो राजस्थान में जो पूर्वी मैदान है उसकी रचना भी इसी से संबंधित है। तो राजस्थान में जो पूर्वी मैदान है वो गंगा यमुना के मैदान का ही विस्तार है या गंगा यमुना के मैदान का पश्चिमी भाग है। ठीक है, मैं समझता हूँ ये क्लियर हो गया होगा इससे। और देखिए इसका यदि हम एरिया देखें राजस्थान में, तो राजस्थान के 23% भाग पर पूर्वी मैदान का विस्तार पाया जाता है। देखिए विद्यार्थियों, कई किताबों में आपको 23.3% भाग भी मिलेगा। तो एक ही आएगा, या तो 23% आएगा या 23.3% आएगा, तो दोनों में से एक कर दीजिएगा। तो ये 23.3% भाग पर फैला है। इस क्षेत्र में राजस्थान की कितनी जनसंख्या निवास करती है? 39%। तो देखिए आप, मैंने सारे डेटा बताए थे। देखिए उत्तरी पश्चिमी मैदान में जो एरिया था वो 61% है और पॉपुलेशन 40% है, अपन ने पढ़ा था। और यहाँ पर क्या है कि जो एरिया है वो 23% है और जो पॉपुलेशन है वो 39%। ये 40% है पर कितने में? 60% एरिया में। और ये जो 39% है ये 23% भाग पर है, इसलिए हम कहेंगे कि यह राजस्थान का सबसे घना बसा भौतिक प्रदेश है। राजस्थान का सबसे डेंसेस्ट जो भौतिक प्रदेश है वो पूर्वी मैदान है। सबसे ज़्यादा जनसंख्या इस क्षेत्र में निवास करती है। 23% में राजस्थान की 39% जनसंख्या निवास करती है। और ये जो है हिमालय, ये जो हिमालय से जो नदियाँ उतरी, जो दक्कन के पठार से नदियाँ उतरी प्लिस्टोसीन युग में, जो टेथिस सागर पट गया अवशेषों से, उस मिट्टी से, तो अवसाद से पट गया, तो उससे गंगा का मैदान और पूर्वी मैदान की रचना हुई। तो राजस्थान का जो पूर्वी मैदान है वो गंगा मैदान का ही विस्तार है।
देखिए सारी जो पूरे भारत में सबसे उपजाऊ मिट्टी गंगा के मैदान की है, जिसको हम बोलते हैं कांप मिट्टी। तो जब गंगा के मैदान की मिट्टी कांप मिट्टी है तो यहाँ की मिट्टी भी कांप मिट्टी हो गई। तो इस मैदान की रचना आपसे पूछे किस मिट्टी से हुई है? कांप मिट्टी से। इसको दोमट भी कहते हैं, इसको जलोढ़ मिट्टी भी कहते हैं, इसको कछारी मिट्टी भी कहा जाता है। बहुत सारे नाम हैं। तो जो मिट्टी नदियों द्वारा लाकर बिछाई जाती है, उससे जिस मैदान की रचना होती है तो वो मिट्टी कांप मिट्टी कहलाती है और वो भारत की सबसे उपजाऊ मिट्टी है ये, इसलिए राजस्थान का ये सबसे उपजाऊ भौतिक प्रदेश भी कहलाएगा। यह राजस्थान का सबसे उपजाऊ भौतिक प्रदेश है। क्यों है? क्योंकि ये कांप मिट्टी से बना हुआ है। पूरे मैदान की रचना कांप मिट्टी से हुई है। कांप मिट्टी सबसे उपजाऊ मिट्टी है पूरे गंगा के मैदान। सबसे ज़्यादा आपको पता है, यहाँ पर सबसे ज़्यादा इस मिट्टी के कारण सबसे ज़्यादा खेती भी होती है और खेती होती है इसलिए भारत में जनसंख्या के चार बड़े राज्यों में से तीन राज्य केवल इसी में हैं। देखिए, यूपी है सबसे बड़ा जनसंख्या का राज्य, फिर महाराष्ट्र है सेकंड, और उसके बाद जो थर्ड और फोर्थ पर हैं, बिहार है, पश्चिम बंगाल है। तो देखिए, महाराष्ट्र के बाद है ना, यूपी के बाद सेकंड महाराष्ट्र है, फिर बिहार, पश्चिम। तो भारत के जनसंख्या के तीन बड़े राज्य चार में से गंगा के मैदान में ही बसते हैं। क्यों? क्योंकि ये मिट्टी बहुत उपजाऊ है। यहाँ उपजाऊ ज़्यादा है तो खेती अच्छी होती है, लोग जनसंख्या खूब रहती है। तो सिमिलरली राजस्थान के पूरे मैदान में भी जो उपजाऊ मिट्टी है, कांप मिट्टी, इसके कारण खेती बहुत होती है और यहाँ जनसंख्या बहुत निवास करती है। तो यह राजस्थान का कृषि की दृष्टि से सबसे समृद्ध भौतिक प्रदेश है, है ना। तो ये सबसे उपजाऊ भौतिक प्रदेश है और कृषि की दृष्टि से सबसे ज़्यादा समृद्ध है और इसीलिए सबसे ज़्यादा जनसंख्या निवास करती है। और क्यों करती है? क्योंकि यहाँ की मिट्टी बहुत उपजाऊ है। तो पूर्वी मैदानी भाग की जो मिट्टी है वो सबसे उपजाऊ है राजस्थान में। इसको इंग्लिश में विद्यार्थियों एल्यूवियल सॉइल कहते हैं, एल्यूवियल soil. तो देखिए, मैंने इस डायग्राम के द्वारा आपको बताया कि जो भारत में हिमालय से जो नदियाँ आती थी, जो दक्कन के पठार से नदियाँ आती थी, उसके कारण टेथिस सागर का जो भाग था वो अवसादों से पट गया और गंगा के मैदान की रचना हुई, है ना। और ये जो गंगा नदी है, ये पूरा गंगा का मैदान है। यमुना इसमें जा रही है, इसलिए गंगा यमुना का मैदान कहलाता है। फिर इसमें आप देख रहे हैं चंबल भी जा रही है। तो ये सब एक ही सिस्टम का पार्ट है और ये सारा ही गंगा का मैदान का क्षेत्र है। तो राजस्थान में ये जो भाग है ये गंगा के मैदान का ही विस्तार माना जाता है। तो टेथिस सागर से इसकी उत्पत्ति प्लिस्टोसीन युग में हुई है, जो चतुर्थक कल्प का हिस्सा है। और इस ये राजस्थान में तेईस परसेंट या तेईस पॉइंट तीन प्रतिशत भाग पर फैला हुआ है। जनसंख्या थर्टी नाइन परसेंट है और यहाँ की जो मिट्टी है वो कांप मिट्टी, दोमट, जलोढ़ या कछारी है। तो मैं समझता हूँ इसका आपको काफ़ी ये पॉइंट समझ में आ गए होंगे। और देखिए विद्यार्थियों, यदि वर्षा की बात करें तो पूर्वी मैदान में 50 से 80 सेंटीमीटर वर्षा होती है, है ना। ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पर अरावली के सारे आपको पता है, ये पूरा 50 सेंटीमीटर वर्षा का क्षेत्र है। और यहाँ पर ये इधर, यहाँ पर जो है, यहाँ पर इधर थोड़ा सा हिस्सा ये छोड़ दीजिए और इधर हाड़ौती का हिस्सा छोड़कर इधर ये, ये 80 सेंटीमीटर की वर्षा यहाँ पर होती है। ये आपको वर्षा के मैप में और अच्छे से बताऊंगा। तो ये 50 से लेके 80 सेंटीमीटर, ये यहाँ से लेके यहाँ तक एक ही रेखा है ये। वो जब अपन जलवायु के प्रदेश पढ़ेंगे तब मैं आपको बताऊंगा कि राजस्थान में जैसे जैसे इधर की तरफ आ रहे हैं वर्षा बढ़ती जा रही है। यहाँ देखिए 10 सेंटीमीटर है, फिर 20 25 है, फिर ये 50 हो गई, फिर 80 हो गई, फिर 80 से ज़्यादा हो गई। तो इसके ज़्यादातर ये क्षेत्र जो है 50 से 80 सेंटीमीटर वर्षा का क्षेत्र है। और इस 80 से किस में आएगा? आर्द्र जलवायु प्रदेश में। इसका ज़्यादातर भाग किस में आता है? आर्द्र जलवायु प्रदेश में। ये जो पच्चीस, पचास से 50 से और 80 सेंटीमीटर जो वर्षा है वो आर्द्र जलवायु प्रदेश में आती है। तो जो पूर्वी मैदान है वो आर्द्र जलवायु प्रदेश में स्थित है। मिट्टी कांप मिट्टी हो गई, इसकी जनसंख्या राजस्थान में सबसे ज़्यादा यहाँ पर निवास करती है और ये जो है गंगा मैदान का विस्तार है। तो ये मैंने इसकी देखिए जनरल विशेषताएं लिखी हैं, इसका आप एक स्क्रीनशॉट खींच लीजिए। देखिए विद्यार्थियों, एक पॉइंट और है, इसका ढाल, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसका जो ढाल है पश्चिम से है ना पूर्व दिशा में है। इसका जो ढाल है ये आप देख रहे हैं इस तरह से है, है ना, ये इधर से इधर की तरफ है ना, ये पश्चिम हो गया, ये पूर्व, तो इधर की तरफ है। तो देखिए नदियाँ भी इधर ही बह रही हैं, है ना, आपके नदी रिवर सिस्टम में बताऊंगा बाद में। तो देखो यहाँ से ये बनास नदी इधर बह रही है, बाणगंगा नदी इधर बह रही है, है ना, इधर ये आपके बेड़च नदी इधर बह रही है। तो इधर की नदियाँ इधर बहती हैं और इधर की नदियाँ इधर बहती हैं। तो जो ढाल है वो पश्चिम से पूर्व दिशा में है, इसलिए पूरी मैदान में दक्षिण भाग को छोड़कर, दक्षिणी राजस्थान को छोड़कर नदियाँ पूर्व दिशा में बहती हैं। तो आपसे पूछे पूर्व मैदान का ढाल किधर है, पश्चिम से पूर्व। और इसकी जो औसत ऊंचाई है तो ये देखो क्योंकि मैदानी भाग है, बहुत ज़्यादा इसकी ऊंचाइयाँ नहीं हो सकती, तो 200 से 300 मीटर के करीब इसकी औसत ऊंचाई मानी जाती है पूरी मैदान की। तो इसका स्क्रीनशॉट खींच लीजिए आप। और अब मैं जो है आपको जो है पूरे मैदान के जो जो वर्गीकरण है उसके बारे में बताऊंगा, क्योंकि इसको जो है तीन बेसिन के रूप में बांटा जाता है। देखिए विद्यार्थियों, पूर्वी मैदान को हम तीन भागों में बांटते हैं। एक है चंबल बेसिन, दूसरा बनास बेसिन और जो तीसरा है वो है माही बेसिन। तो देखिए विद्यार्थियों, एक तो ये चंबल नदी है जो यहाँ पर यमुना में जाकर मिल जाती है। एक ये इसकी सहायक है बनास नदी है जो चंबल में मिल जाती है, और एक और ये इधर जो है ये विंध्याचल पर्वत से चंबल निकलती है, एक और नदी निकलती है, का नाम है माही नदी, जो इधर ये अरब सागर में चली जाती है। तो ये देखिए इस पूरे मैदान में ये आपके मैंने बताया था यमुना नदी, ये चंबल नदी है ना, चंबल नदी यमुना में और फिर आगे गंगा में होकर ये बंगाली खाड़ी में चली। ये है बनास नदी और ये है माही नदी। तो ये तीन बेसिन इसमें, एक चंबल नदी के कारण चंबल बेसिन हो गया है, दूसरा बनास की वजह से बनास बेसिन है बीच का हिस्सा सारा, ये इधर का चंबल बेसिन, ये पूरा बनास बेसिन, और दक्षिण में तीसरा माही बेसिन। तो इस तरह से जो है ये पूरा जो क्षेत्र है तीन बेसिन में बांटा जाता है, चंबल बेसिन, बनास बेसिन और माही बेसिन। और देखिए वैसे तो बनास और चंबल एक ही इसकी सहायक नदी है, परंतु बनास की विशेषताएं और चंबल की विशेषताएं अलग-अलग हैं, इसलिए इसको हम अलग-अलग करके पढ़ते हैं, अन्यथा जो बनास और चंबल बेसिन एक ही बेसिन के भाग हैं। तो इस तरह से है ना, ये सारा हिस्सा यहाँ से यहाँ तक देखिए चंबल बेसिन हो गया पूरा, ये पूरा बनास बेसिन हो गया, और ये दक्षिण में माही नदी के कारण दक्षिण राजस्थान का हिस्सा माही बेसिन कहलाएगा। तो अब जो है एक एक बेसिन की विशेषता हम देखेंगे, है ना, पहले चंबल बेसिन, फिर बनास बेसिन, फिर माही बेसिन। ठीक है, तो मैं इसको मिटा देता हूँ, ये मैंने आपको समझ में आ गया ना, Chambal basin, Banas basin, Mahi basin. ये पूर्वी मैदान है हाड़ौती का, चंबल नदी हाड़ौती से बहती है, परंतु ये जो है इसका जो ऊपरी हिस्सा है ये यहाँ पर ये जो निम्नवर्ती क्षेत्र है ये चंबल बेसिन कहलाता है, ये बनास बेसिन और ये दक्षिण में माही बेसिन। सबसे पहले हम चंबल बेसिन की बात करेंगे। तीनों बेसिन में सबसे इम्पोर्टेंट जो है वो चंबल बेसिन ही है।
देखिए विद्यार्थियों, ये चंबल नदी यहाँ से निकलकर राजस्थान में ये पूरा जो ग्रीन कलर आपको दिखाई दे रहा है और ये इधर जाके यमुना में इसकी डिटेल तो हम रिवर सिस्टम में पढ़ेंगे पर मोटे रूप से। तो ये देखिए यहाँ पर जना पाओ की पहाड़ियाँ हैं, है ना। ये मऊ एक जगह है, तो मऊ के पास जना पाओ की पहाड़ी से चंबल नदी का उद्गम होता है। और देखिए जनापाव की जो पहाड़ियाँ ये विंध्याचल पर्वत में है। तो ये विंध्याचल जो पर्वत है उसका भाग है और ये 616 मीटर की ऊंचाई पर जनापाव की पहाड़ी के यहाँ 616 मीटर की ऊंचाई से ये निकलती है। और राजस्थान में यहाँ पर देखिए, राजस्थान में जो है ये, ये हिस्सा चित्तौड़ का है। देखिए चित्तौड़ का कुछ भाग इधर भी है, आपको पता है, और कुछ भाग इधर है। तो ये राजस्थान में चित्तौड़ ज़िले में प्रवेश करती है। यहाँ पर एक जगह है भैंस रोडगढ़, चित्तौड़गढ़ में भैंस रोडगढ़ है ना, तहसील में प्रवेश करती है। और यहाँ से फिर आप आगे चलेंगे कोटा, कोटा के किनारे बहती है। तो चित्तौड़ ज़िले में प्रवेश करती है, फिर कोटा, इधर बूंदी है तो कोटा बूंदी की सीमा बनाती है। फिर यहाँ पर इधर आएगा सवाई माधोपुर, तो यहाँ से ये सवाई माधोपुर तक चली जाती है। इसके आगे करौली जिला आ गया और लास्ट में ये धौलपुर। तो आप देखिए छः जिलों से बहती है, है ना। ये तो हो गया भैंसरोडगढ़, किस में आएगा? चित्तौड़ में। तो ये चित्तौड़ जिला हो गया। तो जो चंबल नदी आप देख रहे हैं कि ये चित्तौड़ ज़िले में प्रवेश कर रही है, जनापाव की पहाड़ी से निकलती है, विंध्याचल पर्वत से, जो मऊ के निकट है। 616 मीटर की ऊंचाई से निकलकर ये उत्तर की ओर बहती है और ये भैंसरोडगढ़ तहसील के यहाँ चित्तौड़ ज़िले में प्रवेश करती है। चित्तौड़ के बाद ये बूंदी कोटा की सीमा बनाती है। आगे ये सवाई माधोपुर, करौली, धौलपुर ज़िले में होकर और ये यमुना में चली जाती है। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ये राजस्थान के आप देख रहे हैं छः जिलों से चित्तौड़ हो गया, बूंदी हो गया, कोटा हो गया, सवाई माधोपुर हो गया, करौली हो गया, धौलपुर हो गया। तो छः जिलों से होकर बह रही है। और ये यहाँ पर यमुना नदी में यमुना है, यहाँ पर ये मुरादगंज एक जगह है यूपी में, एक जगह और है इटावा, इटावा बोलते हैं, है ना, इटावा के निकट। तो इटावा के निकट मुरादगंज में जाकर ये यूपी में यमुना में मिल जाती है। तो ये जो है पूरा क्षेत्र चंबल बेसिन के नाम से जाना जाता है। तो छह ज़िले इसमें हो गए। और देखिए इसमें क्या क्या विशेषताएं हैं इसकी। चंबल बेसिन है ना, इसकी क्या विशेषता है? चंबल नदी राजस्थान की एकमात्र सदा वाहिनी नदी है। चंबल नदी राजस्थान की एकमात्र नदी है जो साल भर बहती है, साल भर बहने वाली नदी है, है ना। ये इटावा है ना, साल भर बहने वाली नदी है, सदा वाहिनी नदी है ना। आप कभी कभी डायरेक्ट भी पूछ सकते हैं प्रश्न। तो चंबल की जो है विशेषताओं में एक तो ये सदावाहिनी नदी है। जिले मैंने बताई दी है आपको, लिख नहीं रहा वहाँ पर लिखे हुए छः जिले। ये राजस्थान के छः जिलों में से बहती है, ठीक है। और देखिए क्या है इसमें जो है आपको एक तो गॉर्ज देखने को मिलेगा, एक जल प्रपात देखने को मिलेंगे, एक होता है शिप्रिकाएं, शिप्रिकाएं है ना। और क्या मिलेगा? निक पॉइंट, ये सब चंबल बेसिन में देखने को मिले। बीहड़, बीहड़ के लिए जानी जाती है चंबल पूरे भारत में। डांग लैंड, डांग क्षेत्र के लिए जानी जाती है। उत्खात स्थलाकृति के लिए जानी जाती है। तो देखिए बहुत सारी करेक्टरिस्टिक्स हैं जो अपने को समझनी है। गॉर्ज बनाती है, गॉर्ज जलप्रपात मिलते हैं, शिप्रिकाएँ मिलती हैं, यहाँ निक पॉइंट्स हैं, बीहड़ युक्त क्षेत्र है, इसके किनारे डांग लैंड है, डांग क्षेत्र है, और इसकी स्थलाकृति उत्खात स्थलाकृति कहलाती है। तो देखिए विद्यार्थियों, पहले हम गॉर्ज की बात करें।
और इसकी जो है देखिए लंबाई वगैरह कोई ज़्यादा इम्पोर्टेंट पॉइंट्स नहीं है। इसकी जो चंबल की लंबाई है वो एक हज़ार इक्यावन, यद्यपि कई किताबों में नौ सौ छाछठ पैंसठ वगैरह भी दी जाती है, पर ये विवादास्पद ही रहता है। राजस्थान में पूछे, राजस्थान में इसकी जो लंबाई 322 किलोमीटर बताई जाती है और ये राजस्थान और एमपी की सीमा बनाती है दो सौ बावन किलोमीटर। देखिए कोटा में जो है ये आईएमटीआई है, एक इंस्टीट्यूट है, वहाँ पर जो लेटेस्ट नदियों की लंबाई को लेकर जो रिपोर्ट है ये मैंने वहाँ से लिया है। तो उसमें राजस्थान की लंबाई, राजस्थान में सॉरी चंबल की लंबाई पूरे भारत में एक हज़ार इक्यावन किलोमीटर है, राजस्थान में 322 किलोमीटर है और राजस्थान मध्य प्रदेश की सीमा बनाती है दो सौ बावन किलोमीटर। देखिए गॉर्ज क्या होता है, गहरी घाटी, डीप वैली। जो डीप वैली होती है उसको गॉर्ज कहते हैं। देखिए विद्यार्थियों क्या होता है कि ये देखिए नदी जो है ये वी आकार की घाटी बनाती, क्योंकि बीच में अपरदन ज़्यादा होता है, साइड में कम होता है, तो इसलिए जो है इसका जो आकार है वी आकार का हो जाता है। और धीरे धीरे फिर ये इसको काटती रहती है तो ये नीचे नीचे सीधी दीवार की तरह चली जाती है, पार्श्व इसके किनारे खड़े ढाल वाले हो जाते हैं और फिर ये लास्ट में और गहरी कर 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 इसको नीचे तक काट देती है नदी को। तो आप देखिए इस तरह से इसके जो है अनेक नाम है। यहाँ पर इसको बोलेंगे वी आकार की घाटी, है ना। तो ये जब कम होती है, इतनी ही होती है, तो उसे वी आकार की कहते हैं। यदि ये यहाँ पर पार्श्व खड़े ढाल वाले होते हैं, इसको आई आकार की घाटी कहते हैं, आई शेप वैली। पहले नदी वी शेप वैली कहलाती है, फिर आई शेप वैली में कन्वर्ट हो जाती है और ज़्यादा गहरी हो जाती है तो इसको हम बोलते हैं गॉर्ज, गॉर्ज है ना। इसको हिंदी में खड्ड कहते हैं, खड्डा जैसे होता है ना, खड्ड। और फिर उसके भी नीचे ज़्यादा ही बहुत गहरी हो जाए, बड़ा गॉर्ज का भी बड़ा स्वरूप जो है वो केनियान कहलाता है। केनी, इसको बोलते हैं महाखड्ड। तो क्या बोलते हैं विद्यार्थियों, महाखड्ड।
है ना। आपको पता है विश्व का जो ग्रांड कैनियन है जो अमेरिका में है वो विश्व का सबसे गहरा महाखड्ड कहलाता है। तो जब नदी अपरदन करती है तो काटती आती काटती आती घाटी को, पहले वी आकार की बनाती है, फिर आई शेप बनाती है, फिर गॉर्ज बनाती है और फिर कैनियन। तो एक प्रकार से जो गॉर्ज है वो वी आकार की घाटी का ही विस्तृत रूप है। तो चंबल नदी में यहाँ पर जो है आप देखेंगे चंबल नदी के किनारे कोई गैपरनाथ वगैरह जाकर देखें तो आप देखें कितने पार्श्व जो है खड़े ढाल वाले हैं। तो ये जो है चंबल नदी, कई बार आता है कौन सी नदी गॉर्ज के लिए फेमस है, चंबल नदी। ठीक है, ये हो गया। अब देखिए जलप्रपात और शिप्रिकाएं, इसको इंग्लिश में बोलते हैं वाटर फॉल, है ना। देखिए एंजल फॉल जो है वेनेजुएला में विश्व का सबसे ऊंचा वाटरफॉल है, है ना, कई बार पूछा गया। तो देखिए जब नदी बहते बहते, है ना, जब इसका अचानक इसका जो ढाल है बहुत नीचे हो जाता है और फिर ये नदी बहने लग जाती है, तो नदी जो है ऊपर से, है ना, अभी यहाँ पर नदी बह रही है और ये एकदम अचानक यहाँ पर इस तरह से तेज़ी से गिरती है उछल उछल के, और फिर ये वापस नीचे बहने लगती है। तो इस तरह से जो नदी है वो जब ढाल में अंतर आता है, बहुत गहरा ढाल हो जाता है, तो उसके कारण आप देखिए नदी काफ़ी नीचे चली जाती है, है ना। इसके कारण ये बड़ी मिस्ट बन जाती है, है ना। मिस्ट यदि आपने देखा होगा तो जब पानी जलप्रपात में जब नीचे आता है तो एकदम तेज़ी से उसके जो फुहारे हैं वो ऊपर तक फैल जाते हैं, इसको मिस्ट बोलते हैं। तो ये जो है ये पठारी क्षेत्रों में बहुत ज़्यादा इस तरह के प्रपात देखने को मिलते हैं। तो ये हाड़ौती में जो ये जो बेसिन क्षेत्र है इसमें जहाँ भी ढाल का अंतर आ जाता है वहाँ पर जलप्रपात पाए जाते हैं। बड़ा फेमस है चूलिया जलप्रपात, कई बार पूछा जाता है चूलिया जलप्रपात किस नदी पर है? चंबल नदी पर है, है ना। और ये कहाँ पर है? भैंसरोडगढ़ के पास, चित्तौड़ डिस्ट्रिक्ट में भैंसरोडगढ़। तो चूलिया जलप्रपात जैसे और भी बहुत सारे जलप्रपात हैं, मैनाल है, है ना, इसके अलावा भीमलत है, बहुत सारे इधर आपको जलप्रपात मिलेंगे। तो चंबल नदी क्योंकि यहाँ पर जब ये पठारी क्षेत्र में बहती है तो इस तरह के जब ढाल में अंतर आता है तो तेज़ी से, अब देखिए इसकी जो मिस्ट है बहुत ऊंचाई तक इस तरह से और ऊपर तक फैल जाती है, है ना। कभी आपने देखा होगा कि जैसे चंबल के कभी गेट खुलते हैं तो पानी कितना तेज़ी से ऊपर तक उछल जाता है। तो इस तरह से जल, और ये देखिए जो ये जो शिप्रिकाएँ हैं, शिप्रिकाएँ जलप्रपात का छोटा रूप, ये भी एक प्रकार का जलप्रपात है, पर जो छोटा रूप है उसे शिप्रिकाएँ कहते हैं, है ना। जो छोटा छोटा कहीं पर ढाल का अंतर आ जाए और बहुत ज़्यादा ऊंचाई से नहीं गिरती हो नदी, तो उसको शिप्रिका कहते हैं। तो देखिए गॉर्ज है, गहरी घाटी, चंबल नदी गॉर्ज बनाती है, इसमें शिप्रिकाएँ हैं। चूलिया प्रपात फेमस है, भैंसरोडगढ़ में स्थित है। देखिए निक पॉइंट क्या होता है, जहाँ से ये ढाल का अंतर आता है, तो ये पॉइंट जो है विद्यार्थियों, जहाँ से एक ढाल और उसका अंतर है, इसको ही निक पॉइंट कहते हैं। तो ऐसे जहाँ जहाँ पर भी वाटरफॉल मिलेंगे वहाँ पर आपको निक पॉइंट्स देखने को मिलेंगे। तो ये जो है निक पॉइंट है, प्रपात है, शिप्रिकाएँ हैं, सब आपको कहाँ देखने को मिलेंगी, चंबल नदी के किनारे। तो ये चंबल बेसिन बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसमें देखिए बीहड़, डांगलैंड, उत्खात, ये चीज़ें भी इम्पोर्टेंट हैं। इसका एक स्क्रीनशॉट खींच लीजिए। देखिए मैं इधर का मिटा देता हूँ, ये वैसे भी आपका यहाँ पर अपन बना लेते हैं। देखिए विद्यार्थियों, चंबल बेसिन में जो है शिप्रिकाएँ, जलप्रपात, निक पॉइंट, ये सब इम्पोर्टेंट हैं जो कभी भी आपसे पूछे जा सकते हैं। देखिए बीहड़, इसको इंग्लिश में बोलते हैं रेवाइंस। तो कई बार आता है कि Rajasthan में या पूरे भारत में बीहड़ों के लिए कौन सी नदी प्रसिद्ध है, चंबल नदी। तो बीहड़ क्या होता है, नदी जो अपरदन करती है और उसके कारण गहरे गहरे गड्ढे बना देती है। ज़मीन जो जब तेज़ी से पानी बहता है तो जो पानी का अपरदन होता है उससे जगह जगह गहरे गड्ढे बन जाते हैं। इस तरह से देखिए नदी जा रही है, है ना, मान लो ये नदी इस तरह से बह रही है, चंबल नदी है। तो साइड में जब वर्षा के दिनों में साइड से आकर और इसमें छोटी छोटी धाराएँ, है ना, जलधाराएँ आकर मिलती हैं दोनों तरफ से, क्योंकि नदी के दोनों जो किनारे हैं वो ऊंचे होते हैं। तो इस तरह से नदी के दोनों हिस्से से आकर जल नदी में मिल जाता है, है ना। ये आपकी चंबल नदी हो गई।
तो जब दोनों तरफ से जल आके मिलता है तो इसके कारण क्या होता है, अपरदन होता है, है ना। तेईस से ये इधर आ रही हैं, है ना, आ रही है इधर, दोनों तरफ से आ रही है। तो ये अपरदन क्या कहलाता है, इसको बोलते हैं अवनालिका, अवनालिका अपरदन। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन सी नदी अवनालिका अपरदन के लिए जानी जाती है? चंबल नदी। इसको इंग्लिश में बोलते हैं गली इरोजन। इसको क्या कहते हैं विद्यार्थियों? गली इरोजन। गलीज मतलब ये नालियाँ सी नालियाँ सी बन जाती हैं। गली किसको बोलते हैं? नाली सी नाली सी है इस तरह से। तो चंबल नदी के क्षेत्र में दोनों तरफ से जो जलधाराएं आती हैं उन्होंने गहरी गहरी नालियाँ जैसे बना दी, है ना। और वो नालियाँ बनने से धीरे धीरे वो गड्ढा जैसे गहरे होते जाते हैं, है ना। तो चंबल नदी और नालिका अपरदन गली रोजन के लिए फेमस है एक तो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा देखिए उसके कारण जो ऊपर नीचे के क्षेत्र होते हैं ना, कुछ ऊपर हो जाते हैं कुछ नीचे हो जाते हैं, इस तरह से। तो कुछ भाग तो ये ऊपर ऊपर रह जाते हैं जो अपर्दित नहीं हो पाते, है ना, क्योंकि जो नालियाँ सी नालियाँ सी बनती हैं उसके साइड में ज़मीन बच जाती है। तो इस तरह से देखिए ऊपर उबड़ खाबड़ आकृतियाँ बन जाती हैं। तो ये जो चंबल नदी के किनारे इस तरह की उबड़ खाबड़ आकृति आपको देखने को मिलेगी। तो उसमें क्या होता है विद्यार्थियों, जो गहरे क्षेत्र हैं, है ना, जो गड्ढे नुमा क्षेत्र हैं, इसको तो बोलते हैं बीहड़, इंग्लिश में क्या बोलते हैं, रेवाइंस। तो ये जितने भी गहरे क्षेत्र हैं जिनके कारण जो है नालिका अपरदन के कारण गहरे गहरे गड्ढे बन जाते हैं। और आप देखिए डाकुओं की शरण स्थली बीहड़ क्षेत्र रहे हैं। और ये देखिए जो Rajasthan का ये हिस्सा है धौलपुर का, इधर यहाँ पर आपको पता है यूपी है, है ना, इधर यूपी साइड है, ये यूपी का हिस्सा हो गया, और इधर कोने पर एमपी है। तो देखिए वो ये क्षेत्र था जहाँ Rajasthan यूपी और एमपी का बॉर्डर मिलता था। तो ये जो धौलपुर क्षेत्र में यहाँ इधर ये सारे क्षेत्र में इधर जो है रेवाइंस बहुत हैं, तो इसमें डाकू छुप जाते थे। अब क्या है, यहाँ डकैती करते यूपी में भाग जाते, यूपी में डकैती करते एमपी में भाग जाते, एमपी में डकैती करते तो रास्ता, तो ये पुलिस घूमती रहती थी इनको। तो बीहड़ जो है ये डाकुओं की शरणस्थली रहे हैं। तो जो चंबल नदी है अवनालिका अपरदन, गली रोजन और रेवाइंस के लिए फेमस है।
और ऐसी स्थलाकृति को जिससे सारी ज़मीन खराब हो गई, उत्खात उत्खात स्थलाकृति कहा जाता है। ये कई बार आ चुका प्रश्न कि चंबल उत्खात स्थलाकृति किस बेसिन में मिलेगी? चंबल बेसिन में। इसको इंग्लिश में बोलते हैं बैडलैंड। ज़मीन खराब हो गई ना, बेड हो गई, तो इसको बैडलैंड टोपोग्राफी के नाम से जाना जाता है। तो राजस्थान में बीहड़ जो हैं वो सारे चंबल नदी के किनारे देखने को मिलते हैं। और जो बीहड़ का ऊपर का जो क्षेत्र है विद्यार्थियों, ये वाला, इसको बोलते हैं डांग क्षेत्र, डांग क्षेत्र या डांग लैंड। तो ये जितने भी ऊपर के क्षेत्र हैं इस तरह के, इनको डांग लैंड के नाम से जाना जाता है। तो डांग क्षेत्र और बीहड़ क्षेत्र ये सबसे ज़्यादा कहाँ है, है ना, इस तरह का प्रश्न पूछ सकते हैं। तो देखिए ये जो आपको धौलपुर जो है, धौलपुर जिला सर्वाधिक बीहड़ों के लिए प्रसिद्ध है, सर्वाधिक बीहड़ युक्त है, फुल ऑफ रेवाइंस। तो राजस्थान में सबसे ज़्यादा आपसे पूछा जाए बीहड़ क्षेत्र कहाँ है, धौलपुर ज़िले में। राजस्थान में कौन सा ज़िला बीहड़ों के लिए जाना जाता है? धौलपुर ज़िला। वैसे तो आप देखिए ये जो तीन ज़िले हैं, सवाई माधोपुर, करौली और धौलपुर, ये पूरा चंबल बेसिन जो है यहाँ का पूरा भेड़ों के लिए जाना जाता है। तो चंबल बेसिन भेड़ों के लिए प्रसिद्ध है, अवनालिका अपरदन के लिए फेमस है, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसके कारण ये ज़मीन जो गड्ढे और इस तरह के डांग क्षेत्र बन गए उसको क्या बोलते हैं? उत्खात स्थलाकृति। तो चंबल बेसिन की विशेषताएं हैं कि ये जो है डांग लैंड के लिए फेमस है, या अवनालिका अपरदन के लिए फेमस है, भेड़ों के लिए फेमस है। और देखिए डांग लैंड की रानी, डांग लैंड की रानी किसको कहते हैं? करौली को। करौली को डांग लैंड की रानी कहते हैं, क्योंकि ये पूरा करौली आप देखें डांग लैंड पर बसा हुआ है। करौली को डांग लैंड की रानी कहा जाता है। तो ये जो आपको तीन जिले विशेष रूप से देखिए, सवाई माधोपुर, करौली और धौलपुर, ये तीनों जिले ही राजस्थान में बीहड़ क्षेत्रों और डांग क्षेत्रों के लिए फेमस है। तो राजस्थान में ये जो यहाँ का क्षेत्र है वो सारा का सारा बीहड़ और डांगलैंड के लिए फेमस है, उत्खात स्थलाकृति के लिए फेमस है। जो ये गॉर्ज वगैरह है इधर, ये शिप्रिकाएँ, निक पॉइंट्स, वाटरफॉल, ये इस साइड में ज़्यादा मिलते हैं और इधर ये बीहड़ युक्त क्षेत्र है। और राजस्थान में सबसे बड़ी बीहड़ युक्त पट्टी जो है, सबसे बड़ी बीहड़ युक्त पट्टी जो है 480 किलोमीटर लंबी है, जो कोटा से और यमुना तक फैली हुई है। तो राजस्थान में सबसे बड़ी बीहड़ युक्त पट्टी 480 किलोमीटर है, जो कोटा से है ना, कोटा साइड से लेके यमुना तक की पूरी पट्टी 480 किलोमीटर लंबी है। ये देखिए, इसको थोड़ा ठीक कर देता हूँ, ये मैंने उत्खात है, है ना, उत्खात स्थल। तो देखिए विद्यार्थियों, चंबल बेसिन में और इसके अलावा कुछ भी नहीं है, मैंने बहुत अच्छे से बता दिया। एक बार वापस आपको समझा देता हूँ। देखिए ये जो है राजस्थान में ये चंबल नदी है। चंबल नदी के उद्गम जनापाव की पहाड़ी से होता है। ये विंध्याचल पर्वत है, यहाँ से मऊ के पास से निकलती है। ये राजस्थान में चित्तौड़ ज़िले में भैंसरोडगढ़ तहसील के यहाँ प्रवेश करती है। देखिए जो चौरासीगढ़ है वो एमपी में इसमें पड़ता है। यहाँ पर राजस्थान में आपसे पूछेगा तो ये भैंसरोडगढ़ तहसील से प्रवेश करती है। फिर यहाँ से कोटा बूंदी की सीमा बनाती है। फिर ये सवाई माधोपुर, करौली, धौलपुर में होते हुए यूपी में चली जाती है और यूपी में इटावा के निकट मुरादगंज में मिल जाती है। तो ये पूरा क्षेत्र जो है चंबल बेसिन के नाम से जाना जाता है, है ना। चंबल बेसिन, चंबल नदी राजस्थान की एकमात्र, मैंने कहा, सदावाहिनी नदी है, साल भर बहती है, छः जिलों में बहती है, बताई दिया। अब इस बेसिन की क्या विशेषताएं हैं? इसमें गॉर्ज है, जलप्रपात है, शिप्रिकाएँ हैं, निक पॉइंट्स हैं, बीहड़ हैं, डांगलैंड्स हैं, उत्खात स्थलाकृति है। गॉर्ज क्या होती है विद्यार्थियों? गहरी घाटी, डीप वैली। जो नदी है वी आकार की घाटी बनाती है और जब वी आकार की घाटी गहरी होती आती है तो पहले आई आकार में कन्वर्ट होती है, फिर गॉर्ज में और फिर कैनियन। तो गॉर्ज का मतलब वी आकार की जो नदी की गहरी घाटी है उसको गॉर्ज कहते हैं। तो चंबल नदी जो है ये गहरी घाटी में बहती है, इसको गॉर्ज कहते हैं।
फिर देखिए जलप्रपात की बात करें तो जब ढाल में अंतर आ जाता है तो पानी तेज़ी से नीचे जाकर और इस तरह से मिस्ट को बनाता है जो ऊपर तक फैल जाती है है ना। हमने देखा, हम वहाँ अमेरिका में गए थे तो वो हमने देखा जो नियाग्रा फॉल्स है, तो आप देखिए वो इतना ऊंचाई से गिरता है कि जो उसकी मिस्ट उड़ती है बादलों तक से मिल जाती है। अगर आप दूर से देखोगे तो आकाश और बादल आपको ऐसा लगेगा जैसे मिल गए हों, तो इतना ऊंचे तक मिस्ट फैल जाती है। और इस क्षेत्र का चूलिया जलप्रपात फेमस है जो भैंसरोडगढ़ के पास है। और ये हिस्सा जहाँ पर ढाल का अंतर आता है उसको निक पॉइंट कहते हैं। छोटे छोटे जलप्रपात को शिप्रिकाएँ कहते हैं, जो इधर हाड़ौती क्षेत्र में, जो पठारी क्षेत्र में ज़्यादातर जलप्रपात और शिप्रिकाएँ बनती हैं, है ना। निक पॉइंट ये सब बीहड़ मतलब जो अवनालिका प्रदन, नदी के दोनों तरफ जब जलधाराएँ आती हैं तो गहरी गहरी नाली बन जाती हैं, इसको अवनालिका प्रदन कहते हैं। इसी कारण जो गड्ढे नुमा क्षेत्र बनते हैं उनको बीहड़ कहते हैं, रेवाइंस इंग्लिश में, और जो ऊपर के क्षेत्र हैं उनको डांगलैंड कहते हैं। और ऐसी जो ज़मीन खराब जाती है उसको उत्खात स्थलाकृति या बैडलैंड टोपोग्राफी के नाम से जाना जाता है। सर्वाधिक बीहड़ युक्त जिला धौलपुर है। डांगलैंड की रानी किसको कहते हैं? करौली को। करौली जो है पूरा डांगलैंड पर बसा हुआ है। सवाई माधोपुर, करौली और धौलपुर तीनों जिले डांगलैंड और बीहड़ों के लिए फेमस है। एक बार ये आया था कि जो करौली का केला देवी का अभ्यारण्य है, चार अभ्यारण्य दिए थे और ये पूछा गया था कि कौन सा अभ्यारण्य डांगलैंड पर स्थित है, है तो उसमें केला देवी का अभ्यारण्य जो था वो डांगलैंड पर स्थित है। ठीक है। और तो ये डांगलैंड की रानी है, धौलपुर सर्वाधिक भीड़ों के लिए फेमस। और जनापाव की पहाड़ी से 616 मीटर की ऊंचाई से ये निकलती है, मुरादगंज में जाके मिल जाए। तो ये दक्षिणी पूर्वी राजस्थान का जो क्षेत्र है पूरा चंबल बेसिन के लिए फेमस है। अब इसके बाद जो है सेकंड आएगा वो बनास बेसिन है, तो इसके बाद जो है नेक्स्ट वो करेंगे अपन। देखिए थोड़ा लिखने में उत्खात है ना, तो इसका स्क्रीनशॉट खींच लीजिए। ये मिट गया पूरा, लिख देता हूँ वापस से। तो विद्यार्थियों देखो मैंने बहुत अच्छे से समझाया है और ये चंबल बेसिन बहुत फेमस है और इसकी जो सारी बातें विशेष रूप से बीहड़ युक्त क्षेत्र, अवनालिका पर्दन, उत्खात स्थलाकृति, ये तीन ऐसी विशेषताएं जिसके लिए सबसे ज़्यादा इस पर प्रश्न आते हैं। और बाकी जो रिवर सिस्टम में बहुत सारे रिवर्स से संबंधित जो बातें हैं वो उसमें हम करेंगे। इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो है उसमें मैं जो इसके जो सेकंड बनास बेसिन है, माही बेसिन है, हम उसकी चर्चा करेंगे। ठीक है, thank you, धन्यवाद।